राखी भी बांधी मालती, राखी का वीडियो भी बना।
हम्म। हम्म।
उसके बाद इन लोगों में ऐसा कैसे प्यार हुआ कि हमें समझ में नहीं आया कि हमको छोड़ेगा नहीं, दोनों लोग मिलके हमको छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हम जानते हैं इतना तक हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
आज भी मालती उसी के गुण गाएगी और हमें पता है हर चीज़, हमको लोग छोड़ेंगे नहीं, मार डालेंगे हम।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर इधर हमारी बीवी भग गई उसको लेके, उसके साथ।
हम्म।
अभी बताइए छः महीने से जिसका प्यार चल रहा था, ऐसा हो नहीं सकता कि उसके साथ शारीरिक संबंध नहीं बना होगा।
हम्म। मित्रों नमस्कार, हमारी मौजूदगी है काली जगदीशपुर में और काली जगदीशपुर में हमारे साथ मिस्टर विष्णुराज हैं। विष्णुराज ने तमाम वीडियो में और तमाम चैनलों पे अपनी जीवनी बताई कि ठेला चला करके आज ये यूट्यूब पे स्टार बने हैं और एक मशहूर चर्चित चेहरा बने हैं। इस मशहूर चर्चित चेहरा के पीछे इनके संघर्षों की कहानी सब लोग जाने हैं, सब लोग सुने हैं और आज ये मशहूर चेहरा पहुंच जाता है जेल में। कारण क्या था, जानने का प्रयास करेंगे। स्वागत है।
सबसे पहले मैं सभी दर्शकों को प्रणाम करता हूं और इस जिस स्थिति में मैं हूं, तीन चार दिन से यही लग रहा है कि अभी हार्ट अटैक आ जाएगा और ख़त्म हो जाऊंगा।
जी। हम्म।
रियल में कभी ऐसा नहीं सोचा था।
क्या मामला था, क्यों पहुंच जाते हैं थाना, अदालत, जेल, ये सब क्यों हो रहा है?
इसमें मतलब मेरे भावना के साथ और मेरे जज्बात के साथ, मेरे इस जो अच्छाई है सच्चाई जो सब लोगों को मान लेता हूँ, इसके साथ इतना खतरनाक खेल खेला गया है।
हम्म। हम्म। कौन खेल रहा है?
मेरी वाइफ और अर्जुन,
हम्म। अर्जुन कौन है?
जो हमारे साथ रहता था, मैकेनिक का काम करता था, पहले हमारे साथ आया।
हाँ।
हम लोग सभी लोगों के साथ अभी से ऐसे रहता था जैसे कुछ नहीं।
हाँ।
हमारी बीवी के साथ बहन बनाया था, राखी भी बंधवाया था।
हाँ।
और हम सोचे भाई देखिए कोई भी भाई बहन का रिश्ता इतना भी ख़राब नहीं होता है।
हाँ।
उस चीज़ को लेकर के हमारे घर भी आता था। उसके लिए यहाँ तक कि बारह बजे अगर वो बोल दे खाना तो रोटी बना के देती थी, अगर दो दिन में भूखा रहूँ तो मेरे लिए कोई बात नहीं था।
हम्म।
जिस तरह गाइड कर, जितना भी झगड़ा होता था सब में गाइड अगर बोल दे मालती तुमको ये करना है, मतलब बैक बैक से, तो वही करती थी।
हम्म। हम्म।
और आज यहाँ तक मैटर आया कि हमसे तलाक लेके शादी उससे करने का मेरे पास सब सबूत है और बहुत जल्द मैं दिखाऊंगा सब।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसके साथ साथ मुझे मुझे जान से मार के खुद मरने का प्लान किया था और यहाँ तक कि मेरे स्टूडियो पे आके मुझको भद्दी भद्दी गालियाँ दिया।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद फिर यहाँ से गया, फिर बहुत कुछ कहा यहाँ भी और बोला अगर मुझे कुछ कहता तो यहाँ बात यह कि रिकॉर्ड की मालती का कॉल कोई भी रात को अगर फ़ोन करे तो रिकॉर्ड करना।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसी बात पे वो रात को आया, हम लोग को गाली भी देने लगा स्टूडियो पे।
हम्म।
हम थे और मिश्रा जी थे, मिश्रा जी को मारने जा रहा था, मिश्रा जी पैर भी पकड़े, भैया काम से हुआ, हम बोले गाली भी देने लगा।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर यहाँ मैटर धीरे धीरे पता चला भाई जो कि सबको कुछ विवाद में ऐसे कुछ कुल लोग के चक्कर में कि हमसे विवाद कर लिए हैं, तो इस चीज़ को लेकर के ऐसे हुए भाई से सब अपनी ओपिनियन बताए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब वो सुसाइड करने जा रहा था मेरा नाम लेके, बहुत खतरनाक, मुझे गाली माँ बहन की दिया।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद भैया बता ऐसे ऐसे बात हो रहा है विष्णु और तुम्हारी ये है कि बताओ।
हम्म।
तो मैं बोला भैया ठीक है, आप उन लोगों से बात करिए और जो भी आप सलाह जैसे देना दीजिए ताकि हमको सारी सच्चाई पता चले।
हम्म।
भैया की वजह से हम लोगों ने वहाँ तक पहुँच गया जहाँ भागने तक का भाग भी गए।
हम्म।
उसके बाद फिर तब मैटर शुरू हुआ और इधर बीच में कल सुबह सुबह आया मिश्रा जी के फिर गए घर गया, बोला हम आपको नहीं विष्णु को टारगेट करने आए थे, मारे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यही बात अमरनाथ से भी बोला कि हम विष्णुराज को मारने आए थे रात को।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर से मैटर यहीं शुरू हुआ, मारपीट।
मारपीट हुआ था दोनों लोगों में?
अब देखिए हाथापाई हो गई थी, लेकिन ये स्टूडियो था, डर रहा था थोड़ा वो भी।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद गाली गलौज हुआ था और उसके बाद हमें कहा भी, उसके बाद फिर यहाँ फिर उसके बाद मारने का कल भी सुसाइड करा तब भी खूब गाली दे रहा था।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर इधर हमारी बीवी भग गई उसको लेके उसके साथ।
हम्म।
फिर रात को जब हमने ये किया तो नैहर में थी और हमारे ससुराल में भी जाकर सबको, हाँ, और वो भी वही ऑटो भेजवाता है।
हम्म। बिना बताए आपकी बीवी चली जाती है? हम्म। हम्म।
चौकी पर भी मैटर गया, चौकी पर गया, फिर ये ना जाने मेरे साथ क्या हुआ कि हम भी जेल गए और वो भी जेल गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमें यही नहीं समझ, मुकदमा मेरे ऊपर भी
तो आप एप्लीकेशन किसके द्वारा दिया जाता है?
मेरे द्वारा दिया गया था,
हाँ, और जो आरोपी जिसके ऊपर आप आरोप लगा रहे हैं?
उसी के ऊपर किए थे।
हम्म।
हाँ, कि उसमें जो है मेरी बीवी और दोनों लोग भाग गए
हम्म। अच्छा, एप्लीकेशन भी आप ही देते हैं और आप ही जेल में रहते हैं, क्यों?
और हम जेल में भी गए थे। हाँ, तीन घंटा अंदर थे बंद। उसके बाद फिर क्या एक सौ इक्यावन धारा जैसे कुछ लगा था।
हम्म। हम्म।
उसके बाद फिर हम छूटे और दो गवाह लगे थे, सब लोग लगे थे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद अभी हम आए हैं और सुबह से अभी तक कुछ नहीं खाए हैं।
अच्छा, आरोपी जिसके ऊपर आप आरोप लगा रहे हैं उससे आपसे आपकी पहली मुलाकात कब हुई थी और कैसे भाई बहन बन जाते हैं?
हाँ, हमारी गाड़ी पहले लड़ी थी तो बार बार फ़ोन करते थे, हम फ़ोन नहीं उठाते।
हाँ।
एक बार फ़ोन किया, बोले कि आपकी गाड़ी लड़ी है, ऐसी ऐसी बात है। वहाँ से विश्वास बनाए थोड़ा थोड़ा।
हाँ।
और उनके साथ एक प्रधान रहते थे जो कि नाथ नगर के प्रधान हैं, वो भी वो भी उस समय थे।
हाँ। हाँ, हाँ। हम्म।
तभी से ऐसे आने लगे इधर तो कि भैया हमारा सपोर्ट करिए करिए।
हम्म।
मैं ठीक है चलिए भैया चलिए।
हम्म।
और उसके बाद धीरे धीरे करता गया।
हम्म।
तो यहाँ फिर मेन बात हुआ कि जैसे एक रिश्ता बन गया।
हम्म।
भाई जब बोली कि मालती हमारी बहन है, मैं भाई मेरी कोई बहन नहीं है, मेरी अपनी सगी बहन नहीं मानती है, तुम मेरी बहन बन जाओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
राखी भी बांधी मालती, राखी का वीडियो भी बना।
हम्म। हम्म।
उसके बाद इन लोगों में ऐसा कैसे प्यार हुआ कि हमें समझ में नहीं आया कि हमको मारने का दोनों लोग प्लान बना लिए कि इसको साइड ख़त्म करके हम लोग चलते हैं, क्योंकि रात को मारने आया था तो बिना एक के मत से नहीं आया।
हम्म। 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 हम्म।
फिर जब बवाल किया तो मालती भी वहाँ से रात को चली आई।
हम्म।
आखिर कैसे उसको पता रहेगा।
अच्छा, बाकी जो है, जो जिस तरीके का आर, आप आरोप लगा रहे हैं, कुछ एविडेंसेस हैं आपके पास?
मेरे पास इकतालीस ऑडियो कॉल रिकॉर्डिंग है जो कि के द्वारा मिले हैं, क्योंकि वही अगर नहीं होते तो आज कसम से बता रहा हो सकता मैं इस दुनिया में नहीं रहता।
हम्म। हम्म। आप लोग
मालती कुछ जब नहीं थी, मैंने उसको बनाया, सबको पता है।
हम्म। हम्म।
दो रुपए का सामान मांगती थी, दो सौ का देता था।
हम्म।
कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जो मैं नहीं उसका शौक़ पूरा किया। एक बार सामान चोरी हो गया था, मैं उधार खरीद के ला के दे दिया।
हम्म।
और हर चीज़ है जो भी कहती थी एक बार कर देता था।
हम्म।
और उसके बाद इधर जो है यहाँ तक जब से इंटरफेयर किया हमारे लाइफ में तभी से झगड़ा पहले भी बहुत होता था, बहुत होता था, लेकिन लेकिन तुरंत हमें इस चीज़ को भाई के द्वारा ही हमको सब पता चला, नहीं तो हमको नहीं पता चलता।
हम्म। हम्म। कैसे पकड़े थे आप? प्रत्यक्ष कोई प्रमाण नहीं है, मतलब आंखों देखी कुछ नहीं बता सकते हैं?
आंखों देखी, आंखों देखी यही है कि बार बार उससे बात करती थी और यहाँ पे आने के बाद वो बोली मालती, यही हुआ कि जहुआ हम चाहे जैसे बतियाई तो से का मतलब, तो ये बोला हाँ सही है तो से का, ये बोला था यहाँ पे।
हम्म। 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 अच्छा, आपके घर में मारपीट का जो माहौल लगभग सालों से चल रहा है, पति पत्नी का विवाद जो है सोशल मीडिया पे अक्सर आते हैं।
हाँ, शुरू से शादी जब से हुआ तभी से चल रहा है।
हाँ।
हमारा चेहरा देख सकते हैं, यहाँ से यहाँ भी दिखाएंगे तो ये नस, निशान अभी है, मतलब ऐसा कोई जगह नहीं है कि अगर आप अगर हमें दांत से काट लेंगे तो उतना दर्द नहीं होगा जितना एक आम आदमी को काटने पे होता है।
हम्म। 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 हम्म।
अभी
अच्छा, शादी के बाद से ही अगर इस तरीके का माहौल होता है और तकरीबन कितना समय पहले ये जो है आपके लाइफ में इंटरफेयर किया है?
छः से सात महीने हुए और वही ला के सिम भी दिया।
क्या साहब?
जब से इधर बीस पच्चीस दिन से मैटर चल रहा था तब से मेरा नंबर ब्लॉक है, आज तक नहीं खुला है।
हम्म।
मैं बोला क्यों नहीं कि कल सबका, और हमारे ग्रुप के सभी लोगों का जो कि रहते हैं आसपास के, सबका नंबर ब्लॉक था।
हम्म। अच्छा, ये लोग क्या चाहते हैं जिनके ऊपर आप आ/रोप लगा रहे हैं? जैसे आप अपने पत्नी के ऊपर आ/रोप लगा रहे हैं और एक अर्जुन नाम का युवक जिसको बता रहे हैं।
ये दोनों लोग शादी करना चाहते हैं और पूरा मेरे पास सबूत है।
हाँ।
दोनों लोग शादी करना चाहते हैं और हम करें क्या बताइए, ऐसे हम किस बेस पे रख सकते हैं?
हाँ।
ऐसा हो सकता कल हमको जहर दे के मार डाले, हो सकता फिर किसी को बुला के मरवा डाले।
हम्म। हम्म।
मैं हमको देखिए उसके बिना परमिशन से हम टच नहीं कर पाते थे।
हम्म।
अगर बोलता कि टच करो, कि टच करो करने दो, तब टच करने दे, ऐसा उन लोगों में बात चलता था।
हम्म। हम्म।
और यहाँ तक कि बीस बीस दिन तक मैं उसे टच नहीं करता था।
हम्म। हम्म।
कोई भी हमारा ऐसा संबंध नहीं जागता कि बीस दिन पच्चीस दिन ऐसा हो जाता था।
हम्म।
उनके बिना मर्जी के कारण मैं उनको छू नहीं पाता था, इतना तक स्थिति आ गई थी।
हम्म, यहाँ तक मामला था। हम्म।
और मैं स्टूडियो पे सो रहा था।
हम्म। घर से निकाल दिए जाते हैं, बगैर मर्जी के अपने पत्नी को टच नहीं कर सकते हैं। समझ सकते हैं आप लोग कि मामला कितना संवेदनशील रहा होगा।
और ऑडियो में जो है बहुत ऐसे एक ऑडियो है, बहुत से ऐसे हैं।
हम्म।
एक में है कि साला जिस दिन शादी हो जाएगा उसके बाद देखता हूँ छूता हूँ तो मार डालेंगे, ऐसा ऐसा भी शब्द प्रयोग किया गया है।
हम्म। हम्म।
एक में बाकायदा वीडियो बना के हमको गाली दिया है। बताइए क्या मेरा यही है? हम छोटे, हम लोग छोटे जात के हैं तो हमको कोई भी ऐसे गरिया के चला जाएगा, हमारा नहीं सम्मान है।
हम्म। हम्म। तो गाली देगा। हम्म। तो ये मित्रों जो है काली जगदीशपुर से एक पारिवारिक विवाद, पति पत्नी का विवाद, जिसमें एक थर्ड पर्सन इंटरफेयर करता है, पहले बहन बनाता है और बहन बनाने के बाद जो है प्रेमिका बना लेता है और बीवी बनाने के फिराक में है।
बनाने का प्रयास करता है। हाँ, अब बीबी बनाने के लिए फिराक में है और करेगा भी, क्योंकि हम जानते हैं हमको छोड़ेगा नहीं, दोनों लोग मिलके हमको छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि हम जानते हैं इतना तक हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
आज भी मालती उसी के गुण गाएगी और हमें पता है हर चीज़, हमको लोग छोड़ेंगे नहीं, मार डालेंगे, हम हम अकेले कहीं निकल नहीं पाएंगे।
हम्म। हम्म।
और वो हम जानते हैं, वो यही सीधे बोला कि अगर मेरा नाम कोई लेके कहता तो मैं छोड़ता नहीं उसको।
हम्म।
और उसी दिन से हमें डर लग रहा है। मैं बस यही कि कल मैं गोरखपुर था तभी ये लोग कांड किए हैं ऐसा।
हम्म। हम्म।
मैं यही जानता हूँ अगर अकेले कहीं जाऊँगा तो हमको मार डालेगा, छोड़ेगा नहीं।
हम्म। न्यायिक व्यवस्थाओं पे विश्वास रखना चाहिए। और एप्लीकेशन वगैरह दिए हैं आप अपनी सुरक्षा के लिए?
हम देने वाले हैं, क्योंकि जो चीज़ हमको उतना जानकारी, लेकिन बस यही है कि मैं निर्दोष हूँ और मुझे इंसाफ चाहिए इस चीज़ को लेकर के कि एक ज्योति मौर्य बनी है, दूसरी ज्योति मौर्य बन चुकी हैं, क्योंकि हर चीज़ हमने इनका किया, हर चीज़ किया, यहाँ तक इनकी बहन का भी शादी कराया, भाई के लिए भी सपोर्ट किया, सबके लिए, सबके परिवार के लिए किया, लेकिन आज मेरे साथ ऐसा की बहुत अच्छा
हम्म। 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 तो अच्छा, इसके बाद भी आप दोनों लोग साथ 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 रहेंगे कि नहीं?
नहीं रह पाएंगे। बताइए, कल आके मुझे जहर दे के मार डालेंगे तो क्या करेंगे
हम्म। हम्म। यानी विवाह विच्छेद आपको, तलाक आपको भी चाहिए?
हम? कैसे रहें बताइए? कोई अगर रीज़न हो रहने का तो बताइए। इतना अभी बताइए, छः महीने से जिसका प्यार चल रहा था, ऐसा हो नहीं सकता कि उसके साथ शारीरिक संबंध नहीं बना होगा।
हम्म। चलिए, ये संत कबीर नगर का मामला है, मशहूर यूट्यूबर विष्णु राज के घर का मामला है। इनके पति पत्नी के बीच के विवाद का जो है कोई थर्ड पर्सन उसमें इन्वॉल्व होकर के पहले बहन बनाता है, बहन बनाने के बाद प्रेमिका बना लेता है और प्रेमिका के बाद जो है बीवी बनाने के फिराक में है। ऐसा मैं नहीं, मिस्टर विष्णु राज जी कह रहे हैं, इनके आ/रोप हैं। ये अपनी दलील लेकर के इधर उधर थाना अदालत तमाम जगह जा रहे हैं, बात अपनी रख रहे हैं, सुनवाई भी हो रही है। आगे क्या प्रक्रिया चलती है?
मगर देखिए, रियल में मेरे साथ इंसाफ नहीं होगा तो मैं पब्लिक के सामने कह रहा हूँ कि इस बॉडी को छोड़ दूंगा और रियल बता रहा हूँ, कुछ भी करना पड़े लेकिन हमें इंसाफ चाहिए, क्योंकि ऐसे हर किसी यूट्यूबर के साथ कोई विश्वास जीत के ऐसे घात करे और कर सकता है हर किसी के साथ कि भाई बन के प्रेमी बन जाए शादी करने के लिए।
हम्म। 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 हम्म।
और बोलिए।
यह एक सवाल बनता है कि लोग जो है दूर दूर से फेमस होने के लिए आते हैं, अच्छी अच्छी चिकनी चुपड़ी बातें करके आपके परिवार में जगह बना लेंगे और जगह बनाने के बाद जब एक लंबा समय व्यतीत होता है तो आपकी कमजोरियों को पकड़ करके और इसी तरीके से घात कर लेते हैं।
वही चीज़ तो मेरे साथ होता है कि मैं हर किसी पे ऐसे विश्वास कर लेता हूँ।
हम्म।
कुछ नहीं था भाई, अब बहन है तो अगर छू भी दिया तो क्या हुआ, बहन ही तो है, मैं ये जानता हूँ, लेकिन हमें क्या पता।
हम्म। कहीं ना कहीं भाई और बहन का जो रिश्ता है इसको कलंकित किया गया है। भाई अ, किसी को कोई बहन अगर भाई कह दे तो वो इस रिश्ते को जो है लंबे समय तक निभाता है, लेकिन आज देखिए कलयुग की इस भाई और इस बहन को, जो भाई बहन के रिश्ते को कलंकित किए और इसके पीछे मतलब ये जो तीन, तीन लोग हैं, विष्णु राज, इनकी पत्नी और जो थर्ड पर्सन इन्वॉल्व होता है, ये सभी लोग शादीशुदा हैं। एक छोटा सा इनका बच्चा है, बच्चा का पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा। साथ ही साथ जो व्यक्ति थर्ड पर्सन इन्वॉल्व हुआ है उसकी भी पत्नी है।
हम यही चाहते हैं सर जी, कुछ भी करे अगर तो मैं रहना जाओ, हमें दिक्कत नहीं, बस मेरे बच्चे का भविष्य मत खराब करो, कुछ भी करो।
हम्म। बच्चा कहाँ जाएगा?
अगर तुम्हें देना है तो हमें दे दो, हम ज़िंदगी भर के लिए तुम्हारा गुलाम रहेंगे, आभारी रहेंगे।
हम्म।
और नहीं देना तो कम से कम मेरे ही, मेरे बच्चे के लिए मुझे सौंप दो कि अपने बच्चे के लिए जो करना है करो।
हम्म।
मैं करूँगा, भगवान की कसम खा रहा हूँ, मैं अपने बच्चे के लिए कुछ भी कर सकता हूँ।
हम्म। चलिए मित्रों, निरंतर इनसे अपडेट लेंगे और जानेंगे कि इनका मामला कहाँ तक पहुँचता है। आप लोगों की क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नई खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।